आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। आप भी तैयारी कर रहे हैं आर ओ आर ओ की, तो मैं आपको पूरी हिंदी कंप्लीट करा रहा हूँ, फिर वो चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, कहीं कुछ जाने की ज़रूरत नहीं। मैं इसकी पूरी पीडीएफ डालता हूँ टेलीग्राम पे भी और ToppersCode पे भी। ToppersCode एक एप्लीकेशन है और अब एक की वेबसाइट भी है जिसके बारे में आपको एक दो दिन में मैं बता दूंगा। वहाँ पे आपको एक ही जगह पे सब कुछ मिल जाएगा, मतलब मेरी वीडियोस भी मिल जाएंगी, प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा, टेस्ट सीरीज़ भी मिल जाएगी, सब एक ही जगह मिलेगा। तो चलिए, सबसे पहले ये हिंदी की चौथी क्लास है और यहाँ पे मैं पर्यायवाची 50% आज पर्यायवाची पूरा हो जाएगा, फिर बचेगा 50%। तो आज के जो 10 पर्यायवाची हैं उनमें सबसे पहला है आम। कुल 10 पर्यायवाची कौन-कौन से आज मैं कवर कर रहा हूँ ये मैं बता दूँ। आम, इच्छा, ऊंट, कुबेर, हिरन, गंगा, गृह, गणेश, तलवार, ये सारे कहीं ना कहीं एग्जाम में आ चुके हैं। अगर आपके पास अपनी कोई अच्छी Trick हो तो लगा सकते हैं, लेकिन मैं कोई Trick नहीं लगा रहा हूँ, बस मैं इसको दोहे के फॉर्म में कन्वर्ट कर दे रहा हूँ। नाम वही है, रटने आपको ऐसे ही हैं, बस दोहे के फॉर्म में आपको क्या होगा, एक बार याद हो जाएगा तो बार-बार भूलेगा नहीं। तो चलिए, सबसे पहला है आम। आम क्या है, फिर से ध्यान से सुन लीजिए, पहले इसका दोहा सुन लीजिए, उसके बाद आप आम को रटिएगा। सबसे पहला, अमृत फल सहुकार कामसर, अमृत फल सहुकार कामसर, सौरभ च्युत पिक बंधु रसाल। अमृत फल सहुकार कामसर, सौरभ च्युत पिक बंधु रसाल, साधारण सामान्य मामूली मादक सौरभ अम्ब रसाल। बहुत क्लियर क्लियर से आपको समझ में आ रहा होगा। अमृत फल, साहुकार, कामसर, सौरभ, च्युत, पिकबंधु, रसाल। साधारण भी आम का पर्यायवाची, सामान्य भी आम का पर्यायवाची, मामूली, मादक, सौरभ, अम्बु, अम्ब, अम्बु नहीं अम्ब, ये सारे पर्यायवाची होते हैं किसके, आम के। एकदम रट डालिए। अब देखिए इसमें कोई Trick नहीं है, बस ये जो जितने भी थे उसको मैंने एक दोहे के फॉर्म में सेट कर दिया, बस इतना काम किया। दूसरा आ जाइए इच्छा, बहुत अच्छे से रटिए, इसके फिक्स हैं, इतने में से बाहर कभी नहीं आता है इच्छा के बारे में। जैसे एक दो बार आया है तो फिक्स है, इन्हीं में से आता है, ठीक। अब जैसे कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जैसे तलवार, 20 पर्यायवाची हैं, 25 पर्यायवाची हैं, बहुत सारे पर्यायवाची हैं, तो सबको नहीं कवर किया जा सकता। लेकिन जैसे इच्छा है तो इच्छा का फिक्स है क्या, रुचि तृष्णा लिप्सा उत्कंठा, रुचि तृष्णा उत, लिप्सा उत्कंठा, रुचि तृष्णा लिप्सा उत्कंठा, मर्जी स्पृहा वांछा आकांक्षा। फिर से रुचि तृष्णा लिप्सा उत्कंठा, मर्जी स्पृहा वांछा आकांक्षा, ठीक। रुचि इच्छा, तृष्णा मतलब इच्छा, लिप्सा उत्कंठा, मर्जी स्पृहा वांछा और आकांक्षा, ठीक। उत्कंठा भी है और आकांक्षा भी है, दोनों किसके पर्यायवाची हैं, इच्छा के होते हैं। अब देखिए मैंने इसमें कुछ भी शॉर्ट Trick नहीं बनाई, बस जितने भी वर्ड थे उनको दोहे में आगे पीछे कर दिया, तो आप रट लीजिए।
आसान है, इसमें बुरा मानने वाली क्या बात है। फिर भी अगर आपको ना समझ में आता हो किसी और से पढ़ लीजिए, <laughs> मैं ये बार बार कह रहा हूँ, ठीक है, मेरी बात पर बुरा मत मानिएगा। चलिए अगला आ जाइए, ऊँट दो बार आया है। ये यूपी पीएससी के आर ओ आर ओ में नहीं आया, लेकिन यूपी ट्रिपल एस सी में इसका दो तीन बार आ रखा है। तो क्या है? करभ कमेलक उष्ट्र सुतुर, फिर से करभ कमेलक उष्ट्र सुतुर लंबोष्ट कमेलक कंठ काशन, ठीक है, करभ कमेलक उष्ट्र सुतुर लंबोष्ट क्रमेलक कंठ काशन, फिर से करभ कमेलक उष्ट्र सुतुर कंठकाशन क्रमेलक और लंबोदर। देखिए कमेलक भी और क्रमेलक भी दोनों किसके पर्यायवाची हैं? ऊंट के। ये दोनों आपको रटना है क्योंकि अक्सर ये कभी क्रमेलक दे देगा, कभी कमेलक दे देगा। करभ कमेलक उष्ट्र सुतुर लंबोष्ट क्रमेलक कंठकशन, ठीक। उसके बाद आ जाइए कुबेर पे। कुबेर का क्या है? धनिक धनाढ़ धनेश निधिश्वर, ठीक, सिंपल सा है। कुबेर का क्या है? धनिक धनाढ़ धनेश निधीश्वर, बस इतना याद कर लीजिए, इतने से बाहर नहीं आएगा। जैसे धनेश निधीश्वर एक बार आया है इसलिए इसको अलग से लिख दिया है, धनिक धनाढ़ धनेश निधीश्वर। अगला आ जाता है हिरन। हिरन का पर्यायवाची सारंग हरिण मृग कृष्ण सार, सारंग हरिण मृग कृष्ण सार सुरभि कुरंग चारु के लोचन, ठीक, सारंग हरिण मृग कृष्ण सार सुरभि कुरंग चारु के लोचन। सारंग हिर हरिण, हिरन का सारंग, ठीक, सारंग भी मतलब हिरन होता है, हरिण का मतलब भी हिरन, मृग का मतलब कृष्णसार का मतलब सुरभि का मतलब कुरंग का मतलब और चारुलोचन का मतलब भी हिरन होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप मत भूलिएगा, ठीक है। अगला आ जाइए गंगा। गंगा का एक सीक्वेंस में मैंने कर रखा है, ऐसे ही रटिएगा। सुरसरी सुरधुनि सुर सरिता, क्या क्या? सुरसरी सुरधुनि सुर सरिता। उसके बाद फिर दस शुरू होगा, देव नदी देव पगा स्वर्ग पगा वृक्ष पगा, देव नदी देव पगा स्वर्ग पगा वृक्ष पगा त्रिपथगा। फिर भागीरथी जाह्नवी मंदाकिनी नदीश्वरी, ठीक है। फिर से एक बार सुरसरी सुरधुन सुरसरिता, तीन एक साथ। फिर आपको क्या रटना है? देव नदी देव पगा स्वर्ग पगा विक्षुपगा, उसके बाद त्रिपथगा, फिर भागीरथी जाह्नवी मंदाकिनी नदीश्वरी। अब गृह, इसका बार बार आता है, अक्सर आ जाता है और नॉर्मल नहीं आता। गृह का मतलब आवास नहीं लिख के आता है, याद रखिएगा। आवास आवास तो सब जानते हैं ना। निलय निकेत निवास आयतन बहुत इंपॉर्टेंट है। निलय निकेत निवास, ये आयतन कई बार आ चुका है, ठीक है, ये आयतन बहुत बार आ चुका है, निलय बार बार आ चुका है। तो क्या हो गया? निलय निकेत निवास आयतन आलय आगार गेह भवन, आलय आगार गेह भवन आयतन निवास निकेत निलय, ये सारे किसके पर्यायवाची हैं? गृह के पर्यायवाची। टेंशन नहीं लीजिएगा, सारे पीडीएफ में आपको, ये सारे पीडीएफ में आपको टेलीग्राम पे दे रहा हूँ लगातार, ठीक है।
अब अगला है गणेश। गणेश के आम तौर पे लंबोदर, गजानन, ये सब आपको पता है, लेकिन कुछ जो नहीं पता वो मैं लिख दे रहा हूँ। लिखा हुआ है विघ्नेश विनायक महाकाय, ध्यान से सुन लीजिए, विघ्नेश विनायक महाकाय अंबिकेय ईशान पुत्र गणेश, ठीक है, विघ्नेश विनायक महाकाय अंबिकेय ईशान पुत्र गणेश। उसके बाद लास्ट है तलवार। तलवार क्या है? चंद्रहास असि खड्ग छलावा, चंद्रहास असि खड्ग छलावा, तेज पटाखा खंड वलय। मतलब चंद्रहास का मतलब तलवार, असि का मतलब तलहार, तलवार, खड्ग का मतलब तलवार, छलावा का मतलब तलवार, तेजी पटाखा खड्ग वलय, ये सारे किसके पर्यायवाची हैं? तलवार के पर्यायवाची। तो आपने एक चीज़ गौर की होगी, मैंने यहाँ कुछ भी शॉर्ट बनाने की कोशिश नहीं की, बस हर शब्द को एक दोहे के फॉर्म में तैयार कर दिया है। बस आपको इतना ही रटना है। कैसी लगी वीडियो ज़रूर बनाइएगा, बताइएगा कमेंट बॉक्स में, ये बड़ा ज़रूरी होता है। देखिए लाइक करिए ना करिए इससे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा, कुछ कमी हो तो भी बताइएगा। Thank you so much.